इस tutorial में हम class 8 की exercise 2.2 का question number 15 सॉल्व करेंगे, which says I have a total of rupees 300 in coins of denomination rupee 1, rupee 2 and rupee 5। यानी कि मेरे पास टोटल 300 रुपये हैं, लेकिन मेरे पास कॉइन्स हैं एक रुपये के, दो रुपये के और पाँच रुपये के। सिर्फ इन तीन तरह के कॉइन्स का टोटल जो है वो कितना है, 300। अब जैसे मैंने आपको पिछले ट्यूटोरियल्स में भी बताया कि इस तरह के क्वेश्चंस को करने के लिए हमेशा टेबल बनाओ और उसमें डाटा लिखो, उससे आपका क्वेश्चन हमेशा सही होगा। तो अब हमारे पास डिनोमिनेशन क्या है, rupee one, rupee two, rupee five. तो मैं यहाँ लिखता हूँ से rupee one, rupee two and rupee five. अब फर्स्ट कॉलम में नॉर्मली हम ये मेंशन करते हैं कि ये रो में क्या इंफॉर्मेशन जाने वाली है। जैसे कि अब नेक्स्ट लाइन ये कहती है the number of rupee two coins is 3 times the number of rupee five coins, यानी कि 2 रुपीज़ के कॉइन्स हमारे पास 5 रुपी के कॉइन्स से 3 गुना ज़्यादा हैं। यानी कि अगर मैं कहूँ कि मेरे पास 5 रुपी के एक्स कॉइन्स हैं, यानी कि यहाँ पे हम लिख लेते हैं count, okay, count of coins. तो रुपी 5 के कॉइन्स कितने मान लेते हैं हम, एक्स। अगर ये एक्स है तो रुपी 2 के कॉइन कितने हो गए, थ्री एक्स। और रुपी 1 के कॉइन की हमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी तो हम उसको मान लेते हैं वाई, क्योंकि हमें नहीं पता कि उसका रुपी 2 के कॉइन्स के काउंट के साथ या रुपी 5 के कॉइन्स के काउंट के साथ क्या लिंक है, तो हम उसको वाई मान लेते हैं। Now the total number of coins is 160, यानी कि अगर मैं यहाँ लिखूँ टोटल, तो total number of coins is 160, यानी कि y plus three x plus x is 160। Total count कितना है, 160। How many coins of each denomination are with me. अब हमें ये ढूंढना है कि एक रुपये कितने कॉइन, दो के कितने और पाँच के कितने हैं। नाउ अब हमें ये भी पता है कि हमारे पास टोटल अमाउंट कितना है, 300। तो टोटल कैश अगर मैं यहाँ लिखूँ तो वो मेरे पास कितना है, 300। अच्छा, अगर ये 300 है तो रुपी 1 के वाई कॉइन है, तो इसका मतलब एक रुपये के वाई कॉइन्स का टोटल कैश कितना बना, वाई इंटू वन। अगर मेरे पास दो रुपये के थ्री एक्स कॉइन्स हैं तो टोटल अमाउंट कितना बना, थ्री एक्स इंटू टू। और पाँच पाँच रुपए के अगर मेरे पास एक्स कॉइन्स हैं तो टोटल मेरे पास पाँच पाँच रुपए के कॉइन्स में कितना कैश बना, एक्स इंटू फाइव। अब यहाँ पे मेरे पास दो इक्वेशंस आएंगी। पहली ये इक्वेशन बनेगी y plus three x plus x is equal to 160, which means y plus 4x is equal to 160. Let us call it equation number 1. अब दूसरी क्या बनेगी, ये कैश वाली रो को हम सॉल्व करते हैं, तो y into one is y plus three x into two is six x plus x into five is five x is equal to three hundred, which implies y plus ये कितना हो गया eleven x is equal to three hundred. Let's call it number 2. Okay, अब हम इन दोनों को सॉल्व करते हैं। Now from equation one, equation one को अगर मैं दोबारा देखूँ तो इसको मैं लिख सकता हूँ, ये मेरे पास क्या है, y plus four x is equal to one sixty, which implies y is equal to कितना है, one sixty minus four x, right. अब ये y की वैल्यू अगर मैं यहाँ डाल दूँ इक्वेशन नंबर 2 में, तो ये पूरी इक्वेशन सिंगल वेरिएबल में आ जाएगी, यानी कि x में आ जाएगी, और यही हमारा टारगेट होता है। So let us use the value of y in 2। तो वो मेरे पास क्या आ जाएगा, यहाँ y की जगह अगर मैं ये डाल दूँ तो ये हो जाएगा 160 minus four x plus eleven x is equal to three hundred, which implies 160 को मैं उधर ले जाता हूँ तो ये eleven x minus four x कितना हो गया, seven x is equal to three hundred minus one sixty which is equal to one forty, which implies x is equal to one forty divided by seven that is 20। तो x की वैल्यू आ गई मेरे पास 20। अब वो क्या कहता है, how many coins of each denomination are with me. तो ये काउंट हमें एक्चुअली निकालना है। रुपी वन का काउंट कितना है y, रुपी टू का थ्री एक्स, रुपी फाइव का एक्स। तो सबसे पहले रुपी फाइव का काउंट हमारे पास ऑलरेडी आ गया, रुपी फाइव उसके काउंट कितना है एक्स, तो एक्स कितना है 20। तो यानी कि पाँच पाँच रुपए के हमारे पास 20 कॉइन्स हैं। अब रुपी टू का निकाल लेते हैं, तो रुपी टू के कितने हैं हमारे पास three x which is equal to three into twenty that is sixty. तो सिक्सटी कॉइन्स हमारे पास आ गए रुपी टू के। अब लास्ट में बच गया y, तो y की वैल्यू निकालने के लिए अगर मैं इसमें x की वैल्यू डालूं तो रुपी वन मेरे पास क्या है 160 minus four x which is equal to one sixty minus eighty which is equal to eighty. So 20, 60 and 80 is the answer. So that's it from this tutorial. If you like this tutorial, please subscribe this channel and share this tutorial with your friends and keep watching Mathemafia.